और एक दिक्कत हो गया है विडियो के लाइक हम भाई वही चार सो क्या सपस यार कर देना भाई पाटा-फट से यार और तुरत चलो भाई पाटा-फट से पावाजी निकल गए खाते हैं अपन करम्मों गोडी निकालना चालू कर दिया हूं और एक भीया बड़ा-बड़ा ब यह पीजा बनके रखाऊ है रेटी मेट बस इसको हलका सा गर्म करना खाना है तो वेलकम तो माई डेली लाइफ चाल ब्लोग और मैं हूँ आपका भाई आचके सोनी तो दोस्तों फिलाल में अभी आया हूं मैं मदरास उतल में बेट लेने के लिए इसकोटी मेरा नहीं है ब गर की तरफ और आगके लाइक एंडिव भाई वही 400 के असपा सेयर कर देना वाई फटाफाट सेयर और हाँ आप लोग जो भी मेरे चैनल पर ने हो भाई चैनल सस्क्राइब जोड़ू कर लेना वीड़ो को लाइक करना और को में बताना कि आपको आपके भाई की वीडियो क वाई करते हैं हम लोग तो फिलाल मैं बनाने के लिए बैठ गये हैं तो चलिए फटा फटा पर ना कट्लेट बनके रेडिव हो चुका है तो चलिए फटा पर्ष्ट नम्युंगे पीछते हैं मैं मतलब दिल्ली गया, खाटू साम गया ये कहीं भी गया न भाई एक दिन भी बाहना नहीं भॉण कंटीनु रखा मेरा एक्सदेन्ट हुआ नहीं हुआ तो बेट खराब रहा है जैसे भी रहा जो भी सिचुएशन दा हर सिच्वेशन पे मैं कंटी मिव लोग डालता रहा वाई और बाकी आप लोगों का सपोर्ट और प्यार बहुत ज्यादा बना रहा वाई उसके लिए तहे दिल से सुकरिया अब बच गए क्या अब बच गए है प्याज काटने के लिए प्याज काटने के लिए प्याज काटते हैं लोग फटा-फट तभाई अब चलिए बैठते हैं आप टाविंग 12 के आसपास हो गया है और भाई अब बन गया है लेकिन साम को कल तो बना ही था इस परसो तो बना ही था कल भी न सेवई और रोटी बना था तो फिलाल में सेवई बचा है तो वेश्टेज नहीं करेंगा ममी गरम करके दीजिस को खा लेते हैं इसको खाने का बाद ना अपन खाना खालेंगे और फाइनली में अब जिए में का है अलू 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 मतर अलू मतर बन रहा है और इसमें गरम पानी जो कि गरम पानी की बच्वाटा नहीं है ना परोटी बचा हुआ अलात का है और यह बेगन के जोखा अब बाई जो पड़ाल में बेटें गिची है वरस्तिवारश उगीदा है बाई आए यह अब आए ज़ी खलते हैं मुझे भाटान आपका है है यह मुझे में सारे बारा हुआ है फुमार लागाते लगाते एक बच जाएगा तरह डिबिग से लेकिन क्या होता है कभी जो एक भीया जो छोड़ने जाते हैं तो कि बहाँचले गए हमिका पूरा इंचंग है ना तो शीरी में गर गया है वुपिंग में जब साइट से रही है जब साही तो यह थी एक पता है आप नों का लाइक बना बना को नहीं है तो और जादा कम्यूस्टी करें होगा इस अबाद जाना एक बच चुका है और प्याल में जा रहा हूं भी दुकानों के जाना काने के लिए तो भाई कैसे चलेगी अपने जिन्दगी देखते हैं कि उपर का बहुत ही ज्यादा ना भई जूपर में टीना किसे तरह लगाएना बहुत ज्यादा लुए शितकर मैं तेरह से लादाओं में तो अबाद करता है का लगी दो चाहिए अगे अगे आपके सवाल है को को सब सबस्वाल को सब दिक्कत हो गया है कि अधानी कि दुखान कान आ यहां से लेते हैं प्रेकिंग के लिए दुखान ही नहीं को आ रहाँ लोचहीं है पता नहीं कैसे होगा पासल होगा राज अलग से लोचा है अज किसी का दुकान लग गया है भाई को दुकान पहने चलागा है फुर्पी चाटका बहुत दिन के बाद आज मैं सनीवार को दुकान ख़ला हुने तो सनीवार को ना काफी दिन से सनीवार रभी और दो दिन ड्रेश्ट कर ले रहा है देखते हैं कैसे जाता सनीवार चाहल ब्रो तकाचर आन रहा है कि अचे जाता से राद पार कि ऐसे रहार है अचे अचो अचा आ रहा है जालिव द्धा दिपुजा हुआ है कि अच्छी आट तो टाइमिंग लोग एक बच्छ के पन्दा मैं थो रहा है फानली यह कर्दे दोद्ध में रिंकलत हुआ पंपर दूप बहुत जादा गरी है अरहा गशा फांट लगा है एक दूकान दोगान दोगान दूगान अरहा भाई साब अलागी पांच पिसना कट्लेक पार्सल है कि दुकान में चलते हैं वी दुकान लग रहा है मेरे को ना हरा दोना करना एक टो बंडल चाहिए भाई लिया आता हूं और छोटू के पास गया थे तो उसके पास नहीं नहीं हमेरे पास गाड़ी है नहीं कि मैं जाओंगा लेने हैं हादा इसे बंडल अश्ट्रहों में से लोग अधों अधों पास अधों पास जो रहा है अधों कि अधों गजिए तो लोगा दोना मिल गया अपने को तो पिरी वाला कोई काम नीए फ्रेंग अधाय के आसपास हो रहा है बहुत सारे दुकान लग गए हैं इस फुर्वी वाले सब्सक्राइब है अधों कि अधों निकलता है कड़ाई में से आग लगा देंगा पूरे चोपाटी में मतलब क्या हाल चल गोई दिया अरे तो दूब भी तो आप ही करवा है ना गोई भी आने वाला है तो क्या इस बार गर्में बहुत जल्दी लगना है नेकिन जाया पड़े हुँआ हम मस्त हैं गर्मा गर्म निकालना चालू कर दिया हूं और एक बड़ा बड़ा बोले तो बड़ा बड़ा नहीं मेरे हां जो कश्टमा राते हैं ना उनको छोटा-चोटा मुंगोडी पसंद है और तुरा तांक के सामें निकाला हुआ वाला भी या बोले से निकाल के रखना ओव ऐसे वाला काम नहीं हो पाता भई अपने पास और छोटा-छोटा जित्ता अच्छा मुंगोडी जाएगा न उत्रा माजाएगा खाने में एक दम बड़ा बड़ा जाएगा तो बीच का कच्चा-कच्चा सरह जाएगा पुरा कश्रमर का विध्यान रखना पड़ता है मेरे को भाई कश्रमर को जैसे पसंद उसी किसा आप से निकालना पड़ता है पाइनली मंगोडी इंकल गया है वे मंगोडी में नमकमक सब्टी खेला है कोशिच करते हैं चाहब आने का बस है कर लेते हैं अपन बैठें टाइम पास तो कर ले कुछ अच्छा का टाइम भी आगा पहले अश्क्रिम उसके बाद फिचा है और फाइनली मंगोडी निकल चुका है और यह रहा कटलेट भाई नॉर्मल कटलेट है ना आज कमदब नॉर्मल गरम है ज्यादा गरम नहीं है क्योंकि काफी दर से कश्ण मर नहीं है तो निकाल कर रखा हुआ है कि तुर्ण कि मीठा बोले ना जस मंगोडी निकाला भाई गरमा गरम छोटे शुटे था इसके ज्यादा बड़ा बड़ा मंगोडी रहता है ना भाई तो कच्छा टेप से थोड़ा रहे ज्यादा दिक्कात होता है सब्सक्राइब कर दो दिल को बन करें मार्केट और नहीं दोता है तक बुरे हाल है जाई किसी का मार्केट नहीं साम तक बाकी देखें जैसा भी लेक्त नहीं है अब देखते हैं कर दो पाटी सुंसाने बहुत दिन बाद हैं बहुत साल बाद हैं कैसे बेटा है हाई बोलो हाई हाई बोलो हाई हाई अच्छे दूनों का तवित करा रहा है अब दावाले भाईया के तरफ से फालूदा है एक गिलास मेरो को बना के दिए अपने तरफ से और दीपक भीया कभी एक गिलास है एक काम कीजिए ना इसको थोड़ा सा घसका दीजिए ने तो तुरत जो है ना फिगल जाए गए अब लाल वनों कट्रेट निकाल रहा हूं और अब तक भाई फालूदा में छुवा भी नहीं हो वसी चलाया हूं अलका सा ठीगल जा रहा है पूरा पूरा है अब उनका फिनिस होगे जा रहे हैं गिलास देने लगवक सारी चेक आसपास हुआ कट्रेट निकाल रहूं है और ज़स्ट अब भाई एक ट्रेना उपर का फिनिस हुआ है यह देखा प्रों और नीश्य का फिनिस हुआ है लगवक इसमें साट एक पिसका सबस्पास सब्सक्राइब करें लगवक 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 नव बचके दस मिनट वर आए आज काफी लेट हो गया है समान वाज से भाई अभी जाकर फिनिच वह कोई बात में ऐसे भी कब संद्य कल्दुकान को बढ़ा लेता हुए तो दूसरे दिन के लिए समान ले लेता हुए फटा पड़ से प्लेगा ने तक रूका हुँ लेकिन कोई बात में समान तो निकल गया वाई कि अधर पुरा फिनिच अधर भी पुरा फिनिच दो चाठ्टो बचा हुआ है वस कुछ खाने कमन कर रहा है भूक लग रहा है बहुत ज्यादा तो दिपक भिया यार पाउं बोला सेखने के लिए भूक लग रहा है आपका ठीक ठाक रहा है सुबह से नहीं था ना मदब 6 बजे कब तो इसलो भाई पाटा-पाट से पाउं भाजी निकल गए खाते हैं अपन दौने तरब भाजी है इसी से पेड़ भरेगा अज भाई ये चोपाटी का वियो अब तरब तो लगवक टाइमिंग साड़े दस के आस पास हो गया तो आए होग दोस्तों कि आपको मेरी उडियो पसंद आई होगी और आप जो भी मेरे चनल पर नहीं हो चैनल सब्सक्राइब करें ना विडियो को लाइक करना और को करके बताना कि आपको आपके भाई की वीडियो कैसी रहेगी अब हम लोग बिलते हैं अगले वीडियो पर